Hello students, welcome to the online classes of RL Academy. Students, upon writing chapter के अंदर Speech Writing पढ़ रहे थे। Speech Writing के अंदर कुछ टॉपिक पे अपन स्पीच सीख चुके हैं। आज आपके लिए एक नया video लेकर के आया हूँ जिसमें अपन सीखने वाले हैं adictiontovideogames या computer games पे स्पीच, कि video गेम की लत पड़ जाना या कंप्यूटर गेम की लत पड़ जाना। एडिक्शन का मतलब क्या होता है? लत पड़ जाना। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि आप कोई भी स्पीच लिखे तो आप पेज के ऊपर ही ऊपर क्या लिखोगे, टाइटल लिखोगे कैपिटल लेटर में। तो सबसे पहले जैसे यहाँ पे अपन ने क्या लिखा है, टाइटल लिख दिया adictiontovideogames या computer games, कि कंप्यूटर गेम या video गेम की लत पड़ जाना, टाइटल लिख दिया। उसके बाद एक लाइन छोड़िए और स्पीच दे रहे हो तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, अभिवादन कीजिए जिन लोगों को आप स्पीच सुना रहे हो। तो जो जो लोग बैठे हैं उन सबको एक साथ बोल दीजिए गुड मॉर्निंग एवरीवन। उसके बाद नई लाइन के अंदर आप क्या लिखोगे, एड्रेस करोगे जिनके सामने आप स्पीच दे रहे हो, जैसे ऑनरेबल चीफ गेस्ट, सम्माननीय मुख्य अतिथि, रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल सर, वर्दी teachers, students and dear friends. ये फॉर्मेट आप लर्न कर चुके होंगे। उसके बाद नई लाइन के अंदर आप क्या लिखोगे, आप अपना इंट्रोडक्शन दीजिए कि आई, मैं कौन, Sonu, a student of class twelfth, कि मैं कौन, Sonu, a student of class twelfth, twelfth class की student. I would like to begin, आप क्या कहोगे अब आगे, I would like to begin, मैं बिगिन करना चाहूँगा या चाहूँगी, शुरू करना चाहूँगी my speech, मेरा भाषण, विद स्पेशल thanks, किसके साथ, स्पेशल thanks के साथ, टू किसको, मिस्टर साजिद पंवार, यानी मिस्टर साजिद पंवार को स्पेशल thanks कहते हुए मैं मेरा स्पीच है वो शुरू करना चाहूँगा या चाहूँगी, जो कि कौन है, mister Sajid Panwar, my English teacher, मेरे इंग्लिश टीचर है। क्यों स्पेशल thanks देना चाहूँगी उनको, for giving me an opportunity, उसने मेरे को एक अवसर दिया, टू एक्सप्रेस माई व्यूज, मेरे विचार व्यक्त करने का, ऑन the topic of, किस टॉपिक पे, adictiontovideogames या computer games. तो बच्चों इस तरह से थोड़ा सा अलग लिखने का मैंने कोशिश की है। अगर ये फॉर्मेट आपसे लर्न नहीं होता है तो इससे पहले वाला जो फॉर्मेट मैं आपको लिखाया था उस हिसाब से भी आप लिख सकते हो कि today I am going to express my views on the topic of, अब उस टॉपिक का नेम लिख दीजिए। तो इस तरह से आपने ये लर्न कर लिया होगा, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। अब आगे देखिए, लाइन छोड़िए और अब आप जिस टॉपिक पे स्पीच दे रहे हो उससे रिलेटेड आप लाइंस लिखिए। जैसे लाइंस है, addiction is to anything bad in itself. Addiction मतलब लत, एडिक्शन इज टू एनीथिंग कि लत किसी भी चीज़ की पड़ना वो बैड इन इटसेल्फ, अपने आप में बुरी होती है। कोई भी चीज़ की लत हो, ज़रूरी नहीं है video गेम की, कंप्यूटर गेम की, किसी भी चीज़ की लत है वो अपने आप में क्या होती है, यानी कि बुरी होती है। But the addiction to computer games या video गेम्स, लेकिन कंप्यूटर गेम या video गेम की जो एडिक्शन होती है वो सबसे बुरी होती है, सबसे वर्स्ट होती है। अब कहने का मतलब लत किसी भी चीज़ की हो बुरी है, लेकिन कंप्यूटर गेम की या video गेम की सबसे बुरी होती है।
It is a matter of concern that, और ये चिंता का विषय है कि today children have completely forgotten, कि आज बच्चे हैं वो पूर्ण रूप से भूल, भूल चुके हैं द आउटडोर गेम्स। किसके बारे में? आउटडोर गेम्स के बारे में, कि आज बच्चे यानी कि पूर्ण रूप से यानी भूल चुके हैं आउटडोर गेम्स। आउटडोर गेम्स जो कि यानी कि डोर के बाहर गेम खेले जाते हैं, जैसे कबड्डी है, क्रिकेट है, तो आज बच्चे इनको पूर्ण रूप से भूल चुके हैं। ये बड़ी चिंता की बात है, वो भी किसके कारण? video गेम और computer games के कारण। They do not have time, उनके पास बिल्कुल टाइम नहीं होता है, इंटरेस्ट नहीं होता है, रुचि नहीं होती है, एंड इंक्लिनेशन मानी रुझान या झुकाव नहीं होता है टुवर्ड्स आउटडोर गेम्स के प्रति। यानी जो आउटडोर गेम्स है, फुटबॉल है, वॉलीबॉल है, क्रिकेट है, कबड्डी है, उनके प्रति आज के जो बच्चे हैं उनका न तो कोई इंटरेस्ट है, न इंक्ले-, इंक्लिनेशन है उनके प्रति, यानी झुकाव है तो, और नहीं उनके पास यानी टाइम रहता है। तो video गेम है वो can not be called game. Video game को क्या नहीं कहा जा सकता? गेम नहीं कहा जा सकता। That keeps a child physically and mentally fit, यानी वो गेम, आउटडोर गेम जो कि बच्चों को क्या करता है, फिजिकली और मेंटली फिट रखता है, उस video गेम को यानी कि क्या नहीं कहा जा सकता, यानी गेम नहीं कहा जा सकता। तो दे-, अब देखिए, playing video makes a child physically weak. अब इसके यानी कि जो बुरे प्रभाव है वो भी बता दीजिए कि video गेम की क्या दुष्प्रभाव है इसे खेलने से। तो playing video makes a child physically weak, यानी कि video यानी चलाने से या video गेम खेलने से इससे बच्चा फिजिकली वीक बनता है और नेग्लिजेंट यानी लापरवाह बनता है अबाउट his studies, अपनी पढ़ाई के प्रति, कि बच्चे हैं वो सारे दिन मोबाइल के अंदर गेम खेलते रहते हैं, तो इससे बच्चे फिजिकली वीक बनते हैं। और नेग्लिजेंट का मतलब क्या है? लापरवाह बनना, असावधानी बरतना, किसके प्रति? स्टड-, अपनी स्टडीज़ के प्रति। तो video गेम्स है makes children inactive, video game है वो बच्चों को इनएक्टिव बनाता है, जबकि आउटडोर गेम्स है बच्चों, इसका मैं आपको पहले बता चुका हूँ, वो फिट बनाता है, हेल्दी बनाता है। तो गेम वाला मैं आपको आउटडोर गेम का मैं आपको लिखवा चुका हूँ, वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वो आप अच्छी तरह से लर्न कर लेना, जो इससे पहले मैं स्पीच आपको लिखवा दिया है। अब देखिए, children do not do their homework, बच्चे क्या नहीं करते हैं, अपना होमवर्क नहीं करते हैं, and stick to TV screen, और टीवी स्क्रीन के चिपके रहते हैं, और वेस्ट देयर टाइम, अपना टाइम है वो वेस्ट करते हैं। तो देयरफॉर इस कारण से चिल्ड्रन शुड बी इनकरेज, बच्चों को इनकरेज करना चाहिए टू प्ले आउटडोर गेम्स, कि वो आउटडोर गेम खेलें instead of computer, uh, for video games, यानी कि वो क्या करे, यानी कि किसके बजाय, यानी कि कंप्यूटर गेम की बजाय, फॉर यहाँ मिटा देना बच्चों, instead of computer video games, तो या किसके बजाय, यानी कि जो कंप्यूटर के video गेम है उसके बजाय उसे आउटडोर गेम के लिए हमें बच्चों को क्या करना चाहिए, इनकरेज करना चाहिए। तो इस तरह से अपना स्पीच पूरा हुआ। और लास्ट में आप क्या लिखोगे, स्पीच जब एंड करोगे तो thank you very much, ये आप लिखना न भूले। तो इस तरह से अपना जो टॉपिक है addiction to video games and या computer games. ये स्पीच अपना कंप्लीट हुआ। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको अच्छा लगा है video तो लाइक करें, दोस्तों में share करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। लेकिन ध्यान रखिए बच्चों, इससे पहले जो मैं आपको यानी कि गेम का जो लिखवा चुका हूँ आउटडोर गेम के बारे में, वो वेरी वेरी यानी कि इम्पोर्टेंट है, जो कि आपको यानी कि याद करना है। जो लिखाया था कि importance of game in student life, वो आउटडोर गेम के अंदर आ गया, और video गेम है ये क्या है, ये इंडोर गेम है। तो इस तरह से अपना आज का स्पीच है वो कंप्लीट हुआ। Thank you.